Hello everyone, welcome to Universal Message Channel जहां मैं आपको सिखाती हूँ Law of Attraction इसके अलावा Self Love, Inner Child Healing, Self Love and आप किस तरीके से अपनी सारी wishes manifest कर सकते हूँ और आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आपको ऐसे 5 special health affirmations जो आपकी help करेंगे आपकी health को manifest करने में जो इनसान healthy होता है, वही सारी चीजों को enjoy भी कर पाता है और वही बाकी चीजों को manifest भी कर पाता है तो अगर आपकी health थोड़ी से भी खराब है तो याद रखिए, ये body का एक संकेत है कि आपको अपनी लिए काम करने की जरूरत है आपका हर body part बताता है कि आपके life के किस area में problem है यानि आपकी हर एक बिमारी ये बताती है कि आप किस type के thoughts रखते हो अगर कोई person जो की बिमारियों को अच्छे से जानता होगा सिर्फ आपकी बिमारियों को देख करके यानि अगर आप उन्हें अपने बिमारियों के बारे में बताओगे तो वो बता देंगे कि आपके thought patterns किस type के है आपके अंदर किस type के thoughts चलते रहते हैं आपके इन चीजों से डरते हो तो यहां तक कि जानकारी आपके निकाली जा सकती है सिर्फ और सिर्फ आपके बिमारियों को देख करके metaphysical world में इन सारी चीजों की भरपूर knowledge है तो अब आज मैं आपको कुछ ऐसे affirmations बताने चाहरी हूँ जो आपकी overall health को अच्छा करेंगे यानि आपको healthy रखेंगे आप चाहे एक healthy person है या फिर आप एक unhealthy person है आपको इन affirmations को daily repeat करना चाहिए आप अपने life में changes देखेंगे अब देखेंगे किस तरीके से आपकी health improve हो रही है बहुत ही चल्दी यह याद रखें कि जब आपके affirmations काम करते हैं तो आपके जीवन में magic होता है हाँ affirmations हर बार काम करते हैं अगर आपको कुछ भी नहीं पता affirmations के बारे में तो एक affirmations एक हजार बार बोलना start कीजिए तीन चार महिने तक लगातार बोली बना मिसकी हुए आप देखेंगे कि वो चीज आपकी life की reality बनना start हो गई है और कई मामलों में बन भी चुकी है ठीक है तो यह था मेरी तरफ से आपके लिए एक छोटा सा knowledge जिसे आपको याद रखना है अगर आप मेरे videos daily देखते हो तो आपको बहुत सारी चीजे अलड़ी पता होंगी thoughts के बारे में और जितनी की चीजे मैं सिखाती हूँ उसके बारे में अगर आप daily नहीं भी देखते तो आज जो आप सीख रहे हैं उसे याद रखेगा आपके बहुत काम आने वाला है life time वैसे तो आपने जो सुन लिया अब वो आपको याद रहेगा है जब भी आपको problem होगी वो उसी time आपका subconscious यूज़ कर लेगा तो अब मैं बता देती हूँ वो 5 affirmations first affirmation है I am healthy यानि मैं बिल्कुल स्वस्त हूँ ठीक है मैं स्वस्त हूँ आपको यह declare करना है I am healthy इसके बाद आप सिर्फ one word affirmation है करेंगे वो है health ठीक है यह बहुत simple है second affirmation था health, health, health अब मान लो आपको खुबसूरती चाहिए मान लो आपके लिए health का मतलब क्या है कुछ लोगों को facial खुबसूरती चाहिए होती है अच्छी खासी body चाहिए होती है तो वो बोलेंगे आप बोल सकते हो beautiful expression of universe or life ठीक है तो आप जीवन के बहुत ही खुबसूरत एक expression हो तो यहां से यह affirmation है जो कि बहुत deep है यह आपका subconscious easily समझेगा fourth affirmation की बात करते है fourth affirmation है I am safe अब आप बोलोगे कि health की affirmation में यह safety वाला word कहां से आ गया बहुत ज़रूरी है हमारी health खराब ही इसलिए होती है क्योंकि हम safe feel नहीं करते हैं ठीक है तो यह एक deep affirmation है जो कि आपके subconscious के लिए है जो कि आप repeat करेंगे consciously ठीक है इसके बाद आपके लिए fifth affirmation है I am always loved मुझे हमेशा प्यार किया जाता है that's it यह five affirmations अगर आप इन्हें याद कर लेते हो और daily repeat करते हो तो मैं बोलते हूँ आपको कि आपको maximum health मिलेगी चाहे आप healthy person हो तो आपकी खुबसूरती inner and outer दोनों ही बहुत ज़्यादा बढ़ चाहेगी आपकी body बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी यानि आप health को feel करोगे energy को feel करोगे excitement को feel करोगे life को लेकर कि इसके साथ ही लोग आपकी तरफ बहुत ज़्यादा attract होंगे लोग आपको पसंद करेंगे और जो लोग unhealthy है उन्हें इस inner affirmations को करने से बहुत फायदा होगा उन्हें अपनी life में मज़ा आने लगेगा उन्हें बहुत अच्छा लगेगा और इसके साथ ही उनकी health तो इतनी अच्छी हो जाएगी कि आप खुद ही बोलोगे कि वाह कितना अच्छा affirmation है मेरी health बहुत अच्छी होगी बस feel करके meaningfully इस affirmations को आपको करना है repeat करते रहो अगर आपको विश्वास भी नहीं होता तो मेरे कहने पर 1000 times 3 months तक repeat करो फिर आप खुद आ करके बताओगे मुझे कि हाँ मेरे लिए इस चीज ने work किया भले ही मैं faith या विश्वास के साथ नहीं कर रही थी या नहीं कर रहा था बस repeat करने से मेरे लिए सच हो गया तो आज की वीडियो में इतना ही तो आज आपने जो भी सीखा उसे लिख लीजिए अपने रूम में या कहीं बे भी इस्टिकी नोट पे लगा के लिख लिख लिखे आप लगा दीजिए आपको बहुत फायता होगा तो चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में या फिर पोस्ट यानि कम्यूनिटी पोस्ट के सेक्शन में आके लिखते हैं कि मुझे नहीं पता नहीं पता कैसे कॉंटेक्ट करना है तो चले मैंने आपको भी पता दिया ओके थैंकियो सो मच गाइस आई लव यू एन हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा